गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज दिनांक 30 जुलाई 2021 को क्लास दसवीं की worksheet नंबर 11। बेटे यहाँ आपको एक पद्यांश दिया गया है जिसे पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ये जो पद्यांश है ये मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित है और इसमें इन्होंने हमारी मातृभूमि के सौंदर्य का बखान किया हुआ है। चलिए इसे पढ़ते हैं और समझते हैं। नीलांबर परिधान हरित पट पर सुंदर है। नीलांबर यानी नीला अंबर, परिधान यानी वस्त्र, हरित पट यानी हरे रंग की सतह पर सुंदर है। हरे रंग की सतह क्या है? हमारी पृथ्वी, जहाँ पर हरियाली ही हरियाली है और उसके ऊपर नीले रंग का अंबर ऐसा प्रतीत होता है जैसे हरे रंग की पृथ्वी ने नीले रंग का कोई वस्त्र ओढ़ लिया हो, धारण कर लिया हो। सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर है। सूरज और चंद्रमा का मुकुट धारण किए हुए है हमारी पृथ्वी और मेखला रत्नाकर है। मेखला यानी करधनी, यानी कमर में पहनने वाला एक आभूषण होता है। इसे तगड़ी भी कह सकते हो बेटा। और ऐसा लगता है जैसे सागर, रत्नाकर यानी सागर ने तगड़ी पहनी हुई है और हमारी पृथ्वी पर सूरज और चंद्रमा का मुकुट धारण है। नदियां प्रेम प्रवाह फूल तारे मंडल हैं। नदियां जो बहती हुई ऐसी लगती है जैसे प्रेम का प्रवाह हो, प्यार ही प्यार बरस बह रहा है। फूल तारे मंडल हैं और फूल और आसमान में जो तारे हैं वो एक झुंड बना करके सुंदर प्रतीत हो रहे हैं। वंदीजन खग वृंद शेष फन सिंहासन है। वंदीजन, वंदीजन होते हैं जो राजा महाराजाओं की वंदना करते हैं, उनके गुणगान करते हैं, उन्हें बोलते हैं वंदीजन। तो वंदीजन खग वृंद, खग यानी पक्षी, पक्षी और पशु ऐसे प्रतीत होते हैं जैसे वंदना कर रहे हों, गुणगान कर रहे हों। उनका जो गान है वो ऐसा लगता है जैसे हमारी पृथ्वी के लिए गान कर रहे हैं। शेष फन सिंहासन है और जिसका सिंहासन शेषनाग का फन है। परमहंस सम बाल्यकाल में सब सुख पाए। परमहंस के समान ही बाल बाल काल में ही सब सुख पा लिए, जिसके कारण धूल भरे हीरे कहलाए। और बाल काल से ही हम ऐसा लग रहा है जैसे धूल भरे हीरे कहलाए। धूल भरे हीरे यानी हीरा जो है धूल में सनकर और भी सुंदर प्रतीत होता है। इसलिए कहा गया है कि जिसके कारण धूल धूल भरे हीरे कहलाए। हम खेले कूदे हर्षयुत जिसकी प्यारी गोद में, हम खुशी से जिसकी गोद में खेले हैं, मातृभूमि की गोद में, हे मातृभूमि तुझको निरख मग्न क्यों ना हो मोद में। यानी हे मातृभूमि तुझको देख कर हम प्रसन्न क्यों ना हो, मग्न क्यों ना हो मतलब प्रसन्न क्यों ना हो, प्रसन्नता पूर्वक झूमे क्यों नहीं, मतलब हमें खुश होना चाहिए कि हम इस मातृभूमि की संतान हैं। निर्मल तेरा नीर अमृत के सम उत्तम है। और इस पृथ्वी पर जो जल की धार बहती है वो अमृत के समान है, यानी जीवन प्रदान करने वाला निर्मल स्वच्छ जल इस मातृभूमि पर उपलब्ध है। शीतल मंद सुगंध पवन हर लेता श्रम है। और शीतल माने ठंडी हल्की सी जो पवन, सुगंधित पवन की जो लहर है बहती है, वो हर लेता श्रम है। यानी जो हम मेहनत से, मेहनत करने के बाद जो हमारी थकान होती है उसको ये ठंडी सी पवन जो है हर लेती है, ख़त्म कर देती है और थकान मिटा देती है। षट ऋतुओं का विविध दृश्य युत अद्भुत क्रम है। षट ऋतुओं का विविध दृश्य, छह ऋतुओं का जो यहाँ आवागमन होता है वो बहुत ही अद्भुत क्रम है। आना जाना जो लगा रहता है वो बहुत ही अद्भुत है। हरियाली का फर्श नहीं मखमल से कम है। यानी ये जो हमारी भूमि है, मातृभूमि है, इस पर जो हरी हरी घास वृक्ष हैं, ये कोई फर्श नहीं है, बल मखमल के जो फर्श हैं उससे कम नहीं है। यानी हरियाली बहुत ही ज़्यादा शोभित हो रही है। करते अभिषेक पयोद हैं, पयोद यानी बादल, और बादल ऐसे लगते हैं जैसे कि हमारी पृथ्वी का तिलक कर रहे हों। बलिहारी इस देश की, इस देश का को बलिहार रहे हों, बलाएं हर रहे हों, उसका अभिषेक करके नज़र का टीका लगा रहे, अभिषेक नज़र के टीके के लिए कहा गया है यहाँ पर कि इसकी बलिहार बलाएं हर रहे हों बादल। हे मातृभूमि तू सत्य ही सगुण मूर्ति सर्वेश की, तू मात, हे मातृभूमि तू सच में ही सगुण मूर्ति सर्वेश की, यानी सच्ची मूर्ति है ईश्वर की। सर्वेश यानी ईश्वर की सच्ची मूर्ति है, क्योंकि जैसे ईश्वर हमें सब कुछ देता है तो ये मातृभूमि भी हमें सब कुछ दे रही है।
जिसकी रज में लोट लोट कर बड़े हुए हैं, घुटनों के बल सरक सरक कर खड़े हुए हैं। जिसकी रज यानी मिट्टी में हम लोट लोट कर बड़े हुए हैं। घुटनों के बल, जब हम छोटे होते हैं तो घुटनों के बल सरक सरक कर चलना सीखते हैं और फिर अपने पैरों पर खड़े होते हैं, ये कहा गया है। शुचि सुधा सींचता रात में तुझ पर चंद्र प्रकाश है, यानी जो सींच रात में तुझ पर चंद्र प्रकाश है, यानी चंद्रमा का प्रकाश जो दिन भर की गर्मी होती है वो चंद्रमा का प्रकाश जो है अमृत के समान तुझे सींचता है। हे मातृभूमि, दिन में तरणी करता तम का नाश है। हे मातृभूमि, दिन में तरणी यानी सूर्य जो है वो अंधेरे का नाश कर देता है और जो दिन की तपन होती है उसको रात को चंद्रमा अमृत के समान सींच कर ठंडक में बदल देता है। ध्यान दीजिएगा बेटा, तरणी यानी सूर्य और तम यानी अंधेरा, यानी सूरज दिन में आकर के अंधेरे का नाश कर देता है। जिस पृथ्वी में मिले हमारे पूर्वज प्यारे, उससे है हे भगवान कभी हम न रहे न्यारे, रहे न न्यारे। यानी जिस पृथ्वी में हमारे पूर्वज अब जो नहीं रहे हैं वो इस पृथ्वी में समा गए हैं, उससे हे भगवान कभी हम रहे न न्यारे। हम उनसे, उस मिट्टी से हम अलग नहीं होना चाहते, क्योंकि हमारे प्रियजन भी इसी मिट्टी में समा गए हैं। लोट लोट कर वही हृदय को शांत करेंगे, हम उसी धरा पर उसी मिट्टी में लेट लेट कर अपने मन को शांत करेंगे। उसमें मिलते समय मृत्यु से नहीं डरेंगे और हम भी इस मिट्टी में जब मिल जाएंगे, यानी नष्ट हो जाएंगे जब हम भी, तो हमें हम डर डरेंगे नहीं मृत्यु से और इसी मिट्टी में मिल जाएंगे। उस मातृभूमि की धूल में जब पूरे सन जाएंगे, होकर भव बंधन मुक्त हम आत्मरूप बन जाएंगे। और जब इस मातृभूमि की धूल में हम पूरी तरह से उसी में समा जाएंगे, लिप्त हो जाएंगे, तो इस भव बंधन से मुक्त हो जाएंगे। यानी संसार में जो हमारा आने जाने का क्रम है उससे मुक्त हो जाएंगे और आत्मा रूपी बन में आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमारी मातृभूमि के सौंदर्य का यहाँ पर बयान किया, बखान किया गया है। चलिए अब इसके हम प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखने हैं। नीलांबर यानी नीला अंबर, नीला अंबर यानी आसमान। फिर दिया है परिधान यानी वस्त्र। पट, पट माने भी वस्त्र होता है, लेकिन यहाँ पर सतह है, पट माने यहाँ पर सतह है। और रत्नाकर सागर।
प्रवाह, बहाव और क्या है? पयोद, बादल, सर्वेश, ईश्वर, रज यानी मिट्टी, तरणी अर्थात सूरज। चलिए अब प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। प्रस्तुत काव्यांश में हरित पट किसे कहा है? अपने शब्दों में लिखिए। हरित पट किसे कहा है? हमारी मातृभूमि को, हमारी पृथ्वी को, क्योंकि इस पर हरियाली है, इसलिए इसे हरित पट कहा गया है। दूसरा प्रश्न है, कवि ने अपनी मातृभूमि की किन किन विशेषताओं का वर्णन किया है? देखिए, कवि ने हमारी मातृभूमि को बहुत कुछ सजाया है। देखिए कहा है उसने कि नीले रंग के वस्त्र की पृथ्वी है का आसमान है। नीले रंग के वस्त्र की तरह आसमान ने पृथ्वी को ढक रखा है और सूर्य चंद्रमा इस भूमि का मुकुट के समान है और समुद्र जो है वो करघनी पहने हुए है। करधनी यानी तगड़ी या कमर पर बाँध कर बांधने वाला एक आभूषण पहने हुए है। नदियाँ यहाँ की प्रेम प्रवाह हैं और वंदीजन यानी कि पक्षी जो हैं वो वंदना कर रहे हैं। फूल तारे आभूषण हैं यहाँ पर, फूल तारे मंडल हैं, फूल तारे यहाँ आभूषण हैं। तो ये कवि ने हमारी मातृभूमि की विशेषताएँ बताई हुई हैं। तीसरा प्रश्न है, कवि ने मातृभूमि को ईश्वर का साकार रूप किस आधार पर बताया है? जिस प्रकार ईश्वर हमारी देखभाल करता है, हमारा ध्यान रखता है, उसी प्रकार हम और जिस तरह ईश्वर को आपने देखा है कि किस तरह दर्शाया जाता है कि मुकुट धारण होता है उसका और सिंहासन होता है और राजा महाराजाओं का अभिषेक किया जाता है, उनके गुणगान गाए जाते हैं। इसी तरह ईश्वर की तरह ही हमारी मातृभूमि का मुकुट सूर्य चंद्रमा के समान है, शेषनाग उसका सिंहासन है और बादल उसका अभिषेक करते हैं, पक्षी गायन करते हैं और गुणगान करते हैं। तो इसलिए उसको ईश्वर का साकार रूप बताया है और साथ ही साथ ईश्वर की तरह हमारी देखभाल भी पृथ्वी करती है। प्रस्तुत कविता में किस रस एवं अलंकार का प्रयोग हुआ है? प्रस्तुत कविता में बेटा रस रस देखिए हमारी पृथ्वी को यहाँ पर सजा धजा करके दर्शाया गया है कि उसका मुकुट ऐसा है, सिंहासन ऐसा है और सागर जो है करधनी पहने हुए हैं। तो यहाँ पर श्रृंगार रस का प्रयोग किया गया है, श्रृंगार रस है इस कविता में। और अलंकार जो है इसमें अंतानुप्रास अलंकार भी है और साथ ही में मानवीकरण अलंकार भी है, क्योंकि मानवीकरण अलंकार कब होता है? जब अचेतन मन पर चेतन का आरोपण होता है। यानी ये देखिए, ये मातृभूमि निर्जीव मानी गई है, लेकिन इसको हमारी तरह जैसे हम श्रृंगार करते हैं, हम परिधान पहनते हैं, तो उस तरह का बताया गया है कि इस तरह प्रतीत हो रही है। यानी कि मनुष्य प्रकृति की किसी चीज़ पर जो हम मानव जो जो काम करता है उस काम का आरोपण कर दिया है। अचेतन मन पर चेतन का आरोपण होता है, तब मानवीकरण अलंकार होता है। तो और चलिए पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। प्रस्तुत कविता का उचित शीर्षक लिखना है। बेटा ये मैथिली शरण गुप्त जी की कविता है और उनकी इस कविता का शीर्षक ही मातृभूमि है। तो हम भी मातृभूमि या हे मातृभूमि तुझे वंदन, इस तरह का आप लिख सकते हैं। और ये जो आपको यहाँ पर उक्त चित्र का पहचान कर उनका नाम लिखना है। बेटा ये चित्र जो है ये है मैथिली शरण गुप्त जी का है और इनको राष्ट्र कवि की उपाधि दी गई थी। राष्ट्र कवि की उपाधि जो गांधी जी ने इन्हें दी थी। तो ये है बेटा। और इसके बाद आगे आपको और भी है, यहाँ आपको जैसे प्रकृति के पर्यायवाची, यहाँ प्रकृति का मतलब होता है जैसे हम कहते हैं कि इस मनुष्य की प्रकृति ऐसी है, ये वो वाला प्रकृति है। तो उसका जो पर्यायवाची है स्वभाव, फितरत, प्रवृत्ति, मनोवृत्ति, मिजाज होता है। इसी तरह आपको यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, इनके पर्यायवाची लिखने हैं। जैसे सुधा का अमृत और सोम, परिधान का आप लिख सकते हो वस्त्र और कपड़े, नीर यानी जल और पानी, खग यानी पंछी, पक्षी। इसी तरह तरणी, तरणी दिनेश, सूर्य, दिनकर, दिवाकर, ये होते हैं बेटा। चलिए अब ये worksheet आपकी कंप्लीट हो गई है। इसकी एक एक चीज़ आपको पढ़ करके समझनी है। Thank you बेटा।